अल इंडिया कोशिकी फेडरेशन के तत्वाधान में कोशिकी फेडरेशन कफ प्रतियोगिता फरीदाबाद हर्याणा में आयो जितुई इस प्रतियोगिता में भारत से आठ राज्य दिल्ली, हरियाना, राजस्थान, असम, पंजाब, मध्यप्रदेश, उत्ताप्रदेश वा तेलांगना ने हिस्सा लिया जिसमें राजस्थान ने दूसरा अस्थान प्राप्त किया राजस्थान से कुल 47 खिलाणियों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया जिसमें 22 स्वड, 5 रजत, वोई 11 कान से पदक जीते पाली जीले से स्वड पदक, अर्मान खान, निखिल पलोड, मुकेश राठर, प्रियांसी जैन, राकेश परिहार, साहनवाज, तयब अली, भुवनेश चोधरी, खृष्णा चौहान, नरेश शीरवी, अमुकेवी अचुमी, मुहम्मद अजीस थाइन, खुश्वंत मावे मुन्तजीर हुसेन, मनीश मेवाडा, रजत पदक, नवीन सेन, कांसे पदक, जिगर कुमावत, गौरो राठर, मधूश श्रिवास्तो, निलेश मालवी, कृष्णा वैशडव, चेतन सिर्वी, ललिच चोधरी, तथा सूरत सिर्वी ने जीते राजस्तान कोष्की महा सचीवा इंटरनेशनल कोट सेन सई मोहिन्यू दीन खान ने बताया, कि मुकेश परिहार, जोदपूर कोष्की सचीव, तयत अलिव, मुहम्मद अजीज ने रेफरी सेमिनार में अच्छे अंक प्राप्त किये, तथा नेशनल रेफरी भी बन गये है तथा पाली पहुषिने पर राजस्तान कोष्की असोसियेशन अध्यक्ष साहिल डांगी, कारेकारेडी सदस्र रमिष चंडर बालोटिया, पाली जीला कोष मुहम्मद इम्रान मेव, कुशाल राजावत, श्रीवकुमार पलोड, अब्बास खान, वा कई गडमाने लोगों उन्हें खिलाडियों को फूल माला पहना कर उनका स्वागत किया, नर्पत लोहार के साथ मैं बूनम मौरिया, बीजीवी टिवी हिंदी पाली